केवल नरेंद्र मोदी कर सकते हैं मानहानि का केस, सूरत कोर्ट में राहुल गांधी का तर्क। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। राहुल गांधी ने सूरत कोर्ट में अपनी सजा को चैलेंज करते हुए कहा कि केवल नरेंद्र मोदी ही उनके खिलाफ मानहानि का केस कर सकते हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने आपराधिक मानहानि मामले में अपनी सजा को चुनौती देते हुए सोमवार तीन मार्च को सूरत की सेशन कोर्ट में अपील दायर की थी। मोदी सरनेम वाले बयान को लेकर राहुल गांधी को सूरत की सीजीएम कोर्ट ने तेईस मार्च को दो साल सजा सुनाई थी। दो हज़ार उन्नीस में कर्नाटक के कोलार में एक चुनावी सभा में कहा था कि ललित मोदी, नीरव मोदी, नरेंद्र मोदी कैसे सभी चोरों के कॉमन सरनेम होते हैं। इस बयान के खिलाफ बीजेपी के विधायक और गुजरात सरकार में पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने शिकायत दर्ज की थी। इस मामले में राहुल गांधी को सजा सुनाई गई। तीन अप्रैल को राहुल गांधी ने सजा पर रोक और जमानत के लिए अर्जी दाखिल की थी। अपील पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने राहुल गांधी को जमानत दे दी। इस दौरान राहुल गांधी की लीगल टीम ने कोर्ट में तर्क दिया कि इस मामले में केवल नरेंद्र मोदी ही अपील कर सकते हैं। राहुल गांधी की लीगल टीम ने सजा को चुनौती देते हुए सात प्रमुख तर्क दिए हैं। राहुल गांधी ने तर्क दिया कि इस मामले में पूर्णेश मोदी पीड़ित व्यक्ति नहीं थे और उन्हें शिकायत दर्ज करने का कोई अधिकार नहीं था। कोर्ट में इस बात की तरफ ध्यान दिलाया गया कि आपराधिक कानून के तहत कोई भी केस कर सकता है, लेकिन जहां तक धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत आपराधिक मानहानि का संबंध है, इस मामले में केवल पीड़ित व्यक्ति ही शिकायत कर सकता है। राहुल गांधी ने कोर्ट से कहा, व्यक्तिगत रूप से श्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ जो कथित लांछन लगाया गया है, उसके खिलाफ केवल नरेंद्र मोदी को मानहानि के अपराध से पीड़ित व्यक्ति के रूप में माना जा सकता है और केवल नरेंद्र मोदी ही इसके लिए शिकायत दर्ज कर सकते हैं। पूर्णेश मोदी प्रतिवादी शिकायतकर्ता को कोई अधिकार नहीं है कि उसकी ओर से शिकायत दर्ज करें। Bureau report, Trigger Newz.